Hey guys, welcome back to Anu Amaya skincare और मैं हूं अनु। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम बात करेंगे कि अगर हम coconut oil और aloevera gel को एक साथ मिला के अपने फेस पे, बालों पे या छोटी मोटी और भी कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं उन पे इस्तेमाल करते हैं तो ये किस तरह से हमको फ़ायदा दे सकता है और कितने सारे बेनिफिट हम इसके उठा सकते हैं। Coconut oil तो सभी के घरों में होता है, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे मिल जाता है और गुणों से भरा हुआ होता है। इसमें anti bacterial, anti fungal, anti microbial गुण होते हैं। साथ ही साथ ये फैटी एसिड से भरा हुआ होता है जो हमारे बालों और स्किन के लिए बहुत ही बेहतर वर्क करता है। एलोवेरा को एक औषधीय प्लांट मीन्स एक मेडिसिन प्लांट कहा जाता है। कहते हैं हमारी कंट्री में इसका इस्तेमाल तकरीबन पाँच हज़ार सालों से होता रहा है। इसमें विटामिन ए, बी, सी होता है, साथ ही साथ इसमें मॉइस्चराइजिंग गुण होते हैं, एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल गुण होते हैं। सो फ्रेंड्स, देख लेते हैं पहले इनको कितनी क्वांटिटी में ऐड करना है, उसके बाद देखेंगे इसको किस तरह से अप्लाई करना है। तो हमको लेना है aloevera gel. मैं ये मार्केट वाला ले रही हूँ because मुझे प्लांट वाला सूट नहीं होता है। और दूसरी बात, प्लांट वाला aloevera gel होता है उसको आप सेव करके नहीं रख सकते, इसको आप बना के स्टोर करके रख सकते हैं। छः से सात दिन आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमको लेना है तकरीबन one tablespoon aloevera gel. मेरा जेल ख़त्म होने को है, लेकिन हम इंडियंस जब तक इसकी जान ना निकाल लें, एक एक बूंद जब जब तक इस्तेमाल ना कर लें, तब तक हम छोड़ने वाले कहाँ हैं। मैंने तकरीबन one tablespoon aloevera gel ले लिया है। अब हम इसमें इतनी ही क्वांटिटी में coconut oil मिक्स करेंगे। इसको भी हम वन टेबल स्पून ऐड करेंगे। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको इतना मिक्स करना है कि ये क्रीमी फॉर्म में आ जाए। फ्रेंड्स, अगर आप बहुत ही बेहतर रिजल्ट चाहते हैं तो इसको आप रात में सोने से पहले एज ए नाइट क्रीम इस्तेमाल करिए। फिर देखिए आपकी स्किन से रिलेटेड कितनी सारी प्रॉब्लम्स को ये क्योर कर देता है। सबसे पहले हम बात करेंगे एक्ने यानी मुहासों की। अगर आपके फेस पे मुहासे हो रखे हैं, आप इसको फेस पे लगाइए। आपको मसाज नहीं देना because पहले से मुहासे हो रखे हैं, अगर आप मसाज देंगे तो इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो सकती है। एलोवेरा में विटामिन सी, विटामिन ई होता है, साथ ही एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। ये फेस पे किसी भी तरह की सूजन को कंट्रोल करने का काम करता है। साथ ही साथ जब इसमें coconut oil का इस्तेमाल कर लेते हैं तो ये फेस की क्लींजिंग अच्छी तरह से कर देता है। मीन्स अगर रोम छिद्र में किसी तरह की गंदगी जमा है तो वो उसको रिमूव कर देता है, एक्सेस ऑयल को रिमूव कर देता है, जिससे एक्ने या पिंपल्स की प्रॉब्लम अपने आप कंट्रोल होने लगती है।
रात में सोने से पहले अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं, मीन्स आप इसको फेस पे अच्छी तरह से लगा लीजिए, हल्के हाथों से चार से पाँच मिनट के लिए मसाज दे दीजिए, ये इतने सारे वर्क करेगा, मीन्स आपकी स्किन में ग्लो बढ़ जाएगा। किसी तरह की ब्लैकनेस है, चाहे वो सनटैन की वजह से हुई हो या फिर आप अपने स्किन का ख्याल नहीं रख पाए हैं, फेस पे गंदगी या मैल इकट्ठा हो गया हो, यहाँ तक कि अगर आपके फेस पे पिगमेंटेशन है तो उस पर भी ये बहुत ही बेहतरीन वर्क करता है। बट मैं फिर से क्लियर करना चाहूँगी, पिगमेंटेशन कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि दो चार बार या सप्ताह भर में ठीक हो जाएगी। आपको इसको कंसिस्टेंटली कम से कम तीन से चार महीने इस्तेमाल करना होता है, तब आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिलता है। और उस पर भी इस बात पे डिपेंड करता है कि वो पिगमेंटेशन कितनी पुरानी है और कितनी ज़्यादा है। सो फ्रेंड्स, किसी मैजिक की उम्मीद मत करिएगा, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया, अगर फेस पे किसी तरह की ब्लैकनेस है, मीन्स अगर सनबर्न हो गया है या डार्क सर्कल की प्रॉब्लम हो गई है, तो इस पे ये बहुत अच्छा और बहुत जल्दी रिजल्ट देगा, आपकी स्किन बहुत जल्दी ग्लो करने लगेगी। फ्रेंड्स, अगर आपके फेस पे प्री मेच्योर फाइन लाइंस या रिंकल्स की प्रॉब्लम हो गई है, उनको ही रिमूव करता है। साथ ही साथ अगर ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है, मीन्स जो फेस पे छेद से दिखने लगते हैं, देखने में बहुत ज़्यादा गंदे लगते हैं, स्पेशली ऑयली स्किन वालों को ये फेस करना पड़ता है, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये उनको श्रिंक करता है, जिससे फेस पे एजिंग साइन भी अपने आप कंट्रोल हो जाते हैं। फ्रेंड्स, अभी वेदर चेंज हो रहा है, ऐसे में स्किन का ड्राई होना बहुत ही आम प्रॉब्लम है, सबके साथ होता है। तो अगर रात में सोने से पहले आप अपने फेस पे, अपने लिप्स पे लगा के इसको अच्छी तरह से मसाज दे देते हैं, तो ये आपकी स्किन को डीपली हाइड्रेट करता है, स्किन में मॉइस्चर बना के रखता है। आप चाहें तो एज ए बॉडी लोशन इसको पूरी बॉडी पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको बहुत ही ग्लोइंग और सॉफ्ट एंड स्किन देता है। इसको लगाने के साथ साथ आपको किसी भी दूसरे मॉइस्चराइजर को लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एज ए बॉडी लोशन भी आप इसको विंटर्स में यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप ये मिश्रण, आप ये पैक फेस पे लगा के हल्का सा मसाज दे देते हैं, तो ये आपकी स्किन को एक्सफोलिएट कर देता है। मीन्स फेस पे जो डेड स्किन सेल्स जमा है उसको पूरी तरह से रिमूव कर देता है, जिससे आपकी स्किन ज़्यादा ग्लोइंग बनती है, ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती है। फ्रेंड्स, अगर आपको कहीं बाहर जाना है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई, डिहाइड्रेट लग रही है, ग्लो नहीं है, तो आप इसको एज ए फेस पैक भी लगा सकते हैं। आप इसकी मोटी लेयर पूरे फेस पे लगाइए, कम से कम हाफ आवर के लिए इसको लगाने दीजिए, उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। वो आपकी स्किन को इतना ज़्यादा ग्लोइंग बना देता है। आप थोड़ा सा मेकअप करते हो, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती है। मेकअप करने से पहले एक बार ये करके ज़रूर देखिएगा, आप बार बार करना पसंद करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारे फेस की बात। इसके साथ साथ अगर आपको हल्के कटने छिलने की प्रॉब्लम हो जाती है तो आप इसको लगा सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हल्का जलते हैं तो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी तरह की जलन अगर आपको हो रही है तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
फंगल इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ये बहुत ही बेहतरीन वर्क करता है। बट याद रखिएगा, अगर हल्का सा बर्न है या हल्का सा कट है तो ही इसका इस्तेमाल करिए, अदरवाइज आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। ये तो हो गई हमारी स्किन की बात। अब हम कर लेते हैं बालों की बात। अगर आप प्रीमेच्योर ग्रेइंग से परेशान हैं या आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, साथ ही साथ आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, तो भी आप इन दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसके साथ विटामिन ई ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, या फिर इस मिक्सचर के साथ आप बादाम का तेल या फिर जैतून का तेल ऐड करके लगाएंगे तो अगर बाल आपके कितने भी ज़्यादा ड्राई हैं उनको ये सॉफ्टन बनाएगा, आपकी हेयर ग्रोथ फास्ट करेगा। अगर बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो गई है तो जब आप इसको लगाते हैं तो चार से पाँच दिनों में आपको अच्छा खासा डिफरेंस देखने को मिलता है। इसके साथ साथ आप इसको एज ए सेरम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रखिएगा, इसमें आपको coconut oil की जो क्वांटिटी है वो कम रखनी है। ये आपके डैमेज्ड हेयर पे बहुत अच्छा वर्क करेगा, आपके बाल हेल्दी बनेंगे। साथ ही साथ अगर दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम है तो उस पर भी ये बहुत ज़्यादा फायदा करेगा। सो फ्रेंड्स, ये कुछ फ़ायदे थे aloevera gel और coconut oil के जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। video पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक they दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके साथ ही आपको coconut oil और हल्दी के फ़ायदे, coconut oil और Kapoor k fayde भी मेरे चैनल पे देखने को मिलेंगे, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट video में। अपना बहुत ख्याल रखिए। Thanks for watching, bye bye.